हलो नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का स्वागत करता हूँ study with happiness केस हमारे नए वीडियो में और जैसा कि अभी मैंने website पर MTS के जोब profile के बारे में डाला था तो उसके बाद देखिए जैसे हमारा किसी भी government job का result आ जाता है उसके बाद जोइनिंग में कितनी फार्मल्टी होती है कितना टाइम लगता है और क्या क्या प्रोसीजर है अज उसके बारे में हम बात करने वाले हैं यह ससी MTS के लिए वी applicable है ससी graduate level के लिए अप्लिकेबल है और हमारा 10 plus 2 लिए अप्लिकेबल है तो मैं आपको बता देता हूँ जोइनिंग फार्मल्टी आफटर रिजल्ट क्या क्या होती है क्योंकि जब भी रिजल्ट आ जाता है तो बस student की यही उमीद होती है कि जल्दी से जल्दी उसकी जोइनिंग हो उसे लगता है कि अगर एक भी दिन वो उसका खली आ रहा है तो उसका financial loss हो रहा है और यह सोचन आपका result out किया, SSC के result out होने के बाद, जो आपका dozier होता है, dozier आपका वहाँ पर तयार कियाता है, जब आप SSC के अंदर document verification कराने जाते हैं, तो आपका dozier तयार किया जाता है, जहाँ पर आपके सारे documents की, आपकी photography होगी, photography का set होता है, और उसके बाद क्या किया जाता है, जो भी आपका parent department होगा, यानि कि SSC ने तो सभी central government के department से collector के देकर से रिखाई थी, फिर वो parent department को आपकी जो file है, वो send कर देगा, parent department को कर देगा, उसके बाद क्या होगा, department की जो website होगी, वहाँ पर nomination list आएगी, कि बच्चों की list डाली जाएगी, कि ये लोग जो है, select होगा है, और इनका ये procedure है, ठीक है, उसके बाद क्या होगा, हो सकता है, कि जैसे माली जागा ministry पर है, तो तो state preference नहीं भरभाई जाएगी, मगर अगर ऐसा कोई बिवाग है, जैसे माली जे 10 plus 2 में postal department में आपका selection होता है, तो post office में इस बार भी, जो हमारा 2015 मारा CHSL की posting होई है, उसमें उन्होंने state preference मांगी थी, state preference आपको online या offline माध्यम से, आपके पास document पहुचेगा, आप उसे state preference भर सकते हैं, उसमें state preference देते हुए, आपको बहुत ही साफधनी से देना है, तो अब इसके बाद क्या हुआता है, जिसे की poster वाले का मैं आपको example देंगी बदाता हूँ, पहले state preference में आपको state मिलिया, माल लीजे आपको UP मिलिया, UP मिलने के बाद फिर उन्होंने UP की जितने district है, जहां जहां पर उन्होंने बाद में district की भी preference मांग ली थी, पहले आपको rank है according, आपको आपका state locate हुआ, उसके बाद आपको district locate हुआ, यानि कि ये purely merit based है, ऐसा नहीं है कि किसी की जान पे चान जाद है, उसका पहले हो जाएगा, यहाँ पर आपके जो आपकी merit है, cut off है, वो decide करती है कि आपको आपका hometown मिलेगा या नहीं मिलेगा, तो इसलिए जो आपके number है, वो बिल्कुल आखरी तक, जहां तक कि मैं आपको बतावाँ आपका promotion list में भी, आपकी city list में भी आपकी जो ये marking है, यह बहुत जबरज़स रोल निमाती है, बिल्कुल आपके retirement है, तो इसलिए एक्जाम की जब भी दहरी करें, अच्छे से अच्छे number लाने ही कोशिश करें, ताकि select होने के बाद भी, पर promotion list में आपका नाम आपका नाम आए, ठीक है, तो state preference के बाद आपको हो सकता है, district preference भी मंगी जाए, देखिए, जब इतना काम हो जाता है, तो department आपको एक attestation form बेचता है, इसमें दो या तीन सेट होते हैं, attestation form में आपकी सारी detail भरी जाती है, address भरा जाता है, और इसमें दो guested officer के sign भी होते हैं, बिस्ता है, department की जाए जाती है, जो collect rate का जो office होता है, DM office, उसमें हमारा ये दो चीज़ा आती है, verification के लिए, जिसे माली जो कोई general का अगर candidate है, तो उसका police verification आएगा, जिसे PBR बोलते हैं, ठीक है, और दूसरा, अगर कोई OBC, SC, ST का candidate है, तो उसके लिए cast verification भी आता है, तो उसे तैसील से जाकर, जो भी तैसील होगी, उससे उसका verification करा जाता है, और इस चीज़ा दियान रखिए, जैसे कि OBC है, OBC के अंदर creamy layer होते हैं, तो इनका हर साल हमारा cast certificate बनता है, तो उसे अपना नए वाले format में ही बनवाएं, और जो SC, ST है, वो हर department अपना भी एक प्रफॉर्मा भीजता है, तो मतलब जो आपका पुराना वाला cast certificate है, उसी को दिखा कर, वो मतलब नए cast certificate नहीं बनना, अपने घर पर हैं, जैसे कि माल लिए, उनका अभी करण्डी जॉब में नहीं है, तो ऐसे लोग चाते हैं कि जल्दी से जल्दी पहुंचे जॉब में, तो करना क्या है, इनके office में जाकर हमें थोड़ा सा परसू करते रहना है, कि देखिए भई हमारा document verification तो नहीं है, मतलब police verification तो लिए आया, आप जाएंगे तो हो सकता है जो काम पास दिन में होने वाला, वो आपका दो दिन में हो जाए, है ना, वैसे तो सरकारी काम होता ही है अपनी speed से, मकर आप थोड़ा वापर जाकर जाज परताल कर लेंगे, तो थोड़ा सा जल्दी हो सकता है, उसी तरीके से cast verification का, यह सारी चीज़े कर ले, प्लिस verification के साथ एक जो verification होता है, वो local intelligence का भी होता है, तो local intelligence, मतलब वो police के यह, आपको इसमें कुछ नहीं करना है, यहाँ पर आप जो है, या तो police या SI या आपकी post पर depend करेगा, क्या आप अगर बड़ी post पर select होते हैं, जैसे कि CSS में होते हैं, CSS में होते हैं, या फिर external affair में होते हैं, तो इसमें external affair में आपकी ID की भी जाज करा जाती है, क्योंकि देखिए, जब भी government job के अंदर लिया जाता है, तो student का यह तेगिया जाता है, कि कोई फरजी student तो नहीं है, मतलब हर तरीके से आपकी जाज होने के बाद भी department अपनी तरफ से पूरी तसलिए करता है, कि आप कोई fraud तो नहीं है, मतलब genuine candidate ही आना चाहिए, department के अंदर, क्योंकि बहुत ही crucial department होते है, अगर कोई ऐसा गराद विक्ती पहुच जाए, तो देश को बहुत काफी नुक्सान पहुचा सकता है, इसलिए इस तरीके के सारी verification करा जाते हैं, और जब भी आपका police verification हो जाएगा, caste verification हो जाएगा, उसके बाद आपको joining letter आपको issue किया जाएगा, देए, CSS जो होता है, हमारा cadre, जो graduate level से आते हैं, जो केंदरी सेचिवाला है, इसकी training जो होती है, वो ISTM, ISTM यह हमारी New Delhi में है, New Delhi, और इसे South Delhi में ही कहते हैं, यहाँ पर बेर सरायराम की एक जगे है, वहाँ पर इसका training center है, तो ISTM में इनकी joining लगबल लगबल साथ कराई जाती है, पूरा एक batch चलता है, तीन-चार महीने की इनकी training है, तो इसमें assistant की है, ASO के बारे में बता रहा हूँ, यह उनकी training की साथ कराई जाती है, और जो clerical, CHSL वाले होते हैं, जो ministry के अंदर आते हैं, उनका training, joining के समय नहीं कराई जाती है, उनका फिर batch बनता है, बाद में कराई जाती है, उसी तरीके से जो हमारा MTS staff है, MTS staff के लिए कोई अलाग से training नहीं है, वो डारेक्ट उनकी joining कराई जाती है, और यह पूरा procedure है, देखिए इस वीडियो के अंदर मैंने, जो भी मतलब संभब तरीके हो सकते थे, हर तरीके से मैंने बताने ही कोशिश की है, अगला वीडियो में बताऊँगा, वो आपको बताऊँगा, यदि आप already job के अंदर है, और फिर आपको join करना है, तो उसका procedure क्या है, आपको department से कैसी permission लेनी पड़ती है, NOC कहा लागाना पड़ता है, क्या नहीं है, वो पूरा में detail में आपको एक next video में बताऊँगा, यह मैंने उन student के लिए बनाया है, जो बिल्कुर फ्रेशर है, जो अभी जॉब में नहीं है, और नई जॉब में आ रहा है, तो इस कारवाई में लगब यह समाज़ लिए, कि दो से तीन महीने लग जाते हैं, ठीक है, और उनसे थोड़ा सा रिक्वेस्ट केरें कि सर जल्दी बिजवा दीजिए, तो यह सब काम हम अपने end पर कर सकते हैं, बाकी यह सरकारी काम है, यह अपनी ही स्पीट से होंगे, तो फिर भी मैंने एवरेज बताया, दू से तीन महीने लग जाते हैं, तो आशा करता हूँ कि मैं आपको, मैंने जो यह जनकरी दी है, आपको पसंद आएगी और आप इस चीज को फ़लो करेंगे, ठीक है, अब नेक्स्ट वीडियो मैंने बताया है, नेक्स्ट वीडियो जो हमारे रहेगा, बुराएगा टेक्निकल रेजिगनेशन पर, क्योंकि जो भी हमारे गवर्मेंट सेक्टर में अल्रीडी जोग कर रहते हैं, उन्हें नॉर्मल रेजिगनेशन नहीं, एक टेक्निकल रेजिगनेशन दिया जाता है, उसका क्या प्रोसिजर है, यह मैं नेक्स वीडियो होना हुआ, आपने यह वीडियो देखा, आपको बहुत बहुत धन्यवाद, हम नेक्स वीडियो मिलते हैं, और जल्दी से आप गवर्मेंट सर्विस में आईए, मेरी यही शुब कामना है, धन्यवाद.